omshanti. उनतीस दिसंबर की शुरुआत में आपका स्वागत है। हम किस तरीके से हद की बातें, हद की चीज़ें, हद की इच्छाएँ, उनको हम एक साइड में रखते हैं ताकि हमारे जो संबंध हैं वो कहीं बिगड़े ना, वो संबंध हमारे मीठे रहें, वो संबंध में हमारे अपनापन रहे। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि हदों से पार रहे, सबको अपनेपन की महसूसता कराने वाले अनुभवी मूर्त भवा। जब हद की बातें आती हैं, मेरे तेरे की बातें आती हैं, मैंने किया, उसने किया, मेरा है, उसका है, मैंने ख़रीदा, उसने ख़रीदा, ये जब बातें आती हैं तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, अगर कोई आपसे वो चीज़ें लेना शुरू करे, हद की प्राप्ति करना शुरू करे, होना चाहिए आपको मिलना चाहिए था क्रेडिट, लेकिन किसी और ने ले लिया, आपका धन था किसी और को मिल गया, आपकी प्रॉपर्टी कोई और छीन रहा है, मतलब ये बहुत बड़ी बड़ी बातें होगी। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि ये हद की बातें हमारे बीच में ना आए, मतलब कि हमारी भावना और के प्रति अपवित्र ना हो, क्योंकि सबसे बड़ा दुख हमें ही मिलता है, बिकॉज हम आत्मा अपवित्र बनती हैं। हम अपवित्र संकल्प बनाएंगे तो हमें पहले दुख होगा, हमारा मूड ऑफ होगा, हमारी चिंताएं बढ़ेंगी, हमारा स्ट्रेस बढ़ेगा, हमारे मन के और बुद्धि के सामने अंधकार छा जाएगा। तो इसलिए औरों के प्रति शुभकामनाएं, शुभ भावनाएं देते जाओ और अपने मन को साफ रखो ताकि परमात्मा हमें गाइडेंस दे पाए। ये बहुत ज़रूरी स्टेप है, नहीं तो हम गलतियाँ करते रहेंगे और अपने ही चुंगल में अभिमन्यु के जैसे हम फंसते जाएंगे अभिमान के कारण। तो हद से पार रहे, सबको अपनेपन की महसूसता कराने वाले अनुभवी मूर्त भव। जैसे हर एक के मन से निकलता है मेरा बाबा, हर आत्मा के मन से निकलता है, ऐसे सभी के मन से निकले कि यह मेरा है, बेहद का भाई है या बहन है, दादी है, दीदी है, कहाँ भी रहते हो लेकिन बेहद सेवा के निमित्त हो, छोटी जगह हो, बड़ी जगह हो, पहाड़ हो, नदी हो, किनारा हो, समुद्र हो, जहाँ भी आप रहते हो वो बेहद की सेवा का स्थान है। यानी कि हम, हम तो छोटे से एक टाउन में रहते हैं, छोटे से गांव में रहते हैं, हम क्या सेवा कर पाएंगे? नहीं, परमात्मा कहते हैं हम बेहद की सेवा है। हदों से पार रहकर बेहद की भावना, बेहद की श्रेष्ठ कामना रखना। नहीं तो छोटी सी जगह हो गई तो क्या होगा, वहीं पर अनबन शुरू, वहीं पर लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। तो हदों से पार रहकर बेहद की भावना, बेहद की श्रेष्ठ कामना रखना, यही है फॉलो फादर करना। सभी इसका प्रैक्टिकल अनुभव करो और कराओ, खुद भी प्रैक्टिकल अनुभव करना कि जब हम हदों से पार हो जाते हैं तो हम बेहद में सोचना शुरू करते हैं, और जो राजा होता है वो बेहद में सोचता है। ये सीक्रेट है। वैसे भी अनुभवी बुजुर्ग को पिताजी, काका जी कहते हैं। ऐसे बेहद के अनुभवी अर्थात सबको अपनापन महसूस हो, वो भी आपको फील करें कि आपसे कुछ उनको बुजुर्ग आत्मा जैसे महसूस आए कि हाँ आप बहुत ही वाइज हैं, आप बहुत ही लविंग हैं, काइंड हैं। और ये सबको सिखाया जाता है brahmakumaris में। ये शक्ति मिलनी आपको पॉसिबल है brahmakumaris के ज्ञान को फॉलो करने से और परमात्मा की श्रीमत को मानने से, प्रैक्टिस करने से। omshanti.